Hi friends, I am Abhishek, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. देखिए अभी जो आज जो हम वीडियो डिस्कस करेंगे, हमारा जो previous year questions paper discussion चल रहा है Prelims का, आ, सिविल सर्विस के Prelims का, जो कि topic वाइज है। अभी हमारा पॉलिटी का सीरीज चल रहा है तो अभी उसको डिस्कस करेंगे, जो कि हमारा गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया और वर्ल्ड का। आज लेक्चर छठा रहने वाला है, यानी कि आज की वीडियो में हम 2011 से लेकर के 2013 तक जितने भी क्वेश्चन जो पूछे गए हैं गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन से Prelims के अंदर, उसको हम डिस्कस करेंगे। आपको पता ही होगा कि हर स-, अब हर सैटरडे सैटरडे हम क्या है Prelims के जो Previous year Question Paper है उसको डिस्कस कर रहे हैं। ये जो हमारा डिस्कशन है वो कुछ यूनिट और सीरीज में डिवाइडेड है। जैसे कि देखिए अगर हम बात करते हैं, पहला जो यूनिट था हमारा वो था हिस्ट्री का। हिस्ट्री में हमने चार सीरीज कंप्लीट किया। पहला था हमारा एशियंट हिस्ट्री, दूसरा था मिडिवल, तीसरा था मॉडर्न और चौथा था इंडियन नेशनल मूवमेंट। इसमें हमने टोटल एक टेस्ट की तरीके से 556, अम, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस किया था, जो कि 1995 से लेकर के 2021 तक में सिविल सर्विस में पूछे गए थे। सिर्फ एशियंट की बात करते हैं तो एशियंट में हमने 137 क्वेश्चंस को डिस्कस किया था। मिडिवल की बात करते हैं तो मिडिवल में हमने टोटल 108 क्वेश्चंस डिस्कस किए थे। मॉडर्न की बात करते हैं तो मॉडर्न में हमने 121 क्वेश्चंस डिस्कस किया था और इंडियन नेशनल मूवमेंट में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस हमने डिस्कस किया था 190 क्वेश्चन। तो टोटल हमने 556 क्वेश्चंस को हमने क्या है हिस्ट्री में डिस्कस किया था। अभी हमारा यूनिट 2 चल रहा है, जिसमें से हमने फर्स्ट सीरीज और थर्ड सीरीज कंप्लीट कर लिया है। थर्ड सीरीज जब हमने एम लक्ष्मीकांत का पंचायती राज वाला सिस्टम, पंचायती राज सिस्टम डिस्कस किया था, तो उसी टाइम पे हमने पंचायती राज और पब्लिक पॉलिसी के जो क्वेश्चंस थे जो Previous year में पूछे गए थे उसको हमने डिस्कस कर लिया था। कॉन्स्टिट्यूशंस एंड पॉलिटिकल सिस्टम ये भी डिस्कस कर लिया है। अभी हमारा डिस्कशन चल रहा है गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया और वर्ल्ड का। जब हमारा सेकंड सीरीज कंप्लीट हो जाएगा तब हम फोर्थ सीरीज डिस्कस करेंगे, जो कि हमारा जुडिशरी एंड लीगल राइट और जो भी इशू है उसके रिगार्डिंग में। यानी कि जो हमारा सेकंड यूनिट है इसमें हम टोटल 319 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जब यूनिट 2 कंप्लीट हो जाएगा तब उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे यूनिट 3, जो कि है हमारा जियोग्राफी का। जियोग्राफी में हम टोटल 515 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जिसमें से, आ, फिजिकल जियोग्राफी में 123, फिर वर्ल्ड पॉलिटिकल ज्योग्राफी में से 89, इंडियन ज्योग्राफी से 233, एग्रीकल्चर से हम 70 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। जब हमारा यूनिट थर्ड भी कंप्लीट हो जा, हो जाएगा तब हम यूनिट फोर स्टार्ट करेंगे, जो कि हमारा इकोनॉमिक्स एंड सोशल डेवलपमेंट, जिसमें हम टोटल 385 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो आप इन क्वेश्चंस को सीरीज में देखिए अगर, तो इससे आपको ये एक अंदाज़ा लग जाएगा कि Prelims में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ से निकल के आ रहे हैं। तो आप कम टाइम पे भी अगर आप Previous year के Question Paper एनालाइज कर लो तो आप कम टाइम पे भी अपने Prelims की जो तैयारी है, पकड़ है, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आप एक अगर क्वेश्चंस के वेटेज देखोगे तो चार सब्जेक्ट से सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। एक है हिस्ट्री, पॉलिटिकल ज्योग्राफी और इकोनॉमिक्स। तो अगर आपका इन चार सब्जेक्ट पे पकड़ बहुत अच्छा है तो आप इजीली UPSC के जो Prelims है, जो पहला ही स्टेज है, वो आप इजीली क्रैक कर सकते हो। तो आपको इस वीडियो की इम्पोर्टेंस पता चल गई होगी। देखिए इसमें हम बेसिकली Prelims के Question Paper डिस्कस कर रहे हैं सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस के, तो आप ये ना समझें कि अदर एग्जाम के लिए हेल्पफुल नहीं रहने वाला। ये हर एक एग्जाम के लिए आपको हेल्पफुल देखने को मिलेगा, चाहे आप SSC की प्रिपरेशंस कर रहे हैं या आप स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, Railway, Banking, व्हाटएवर जो भी एग्ज़ाम, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो ये वो सब्जेक्ट्स हैं जो कॉमन है, हर एक एग्ज़ाम में इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का डिस्कशन, जिसमें हम 2011 से लेकर के 2013 तक जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसको डिस्कस करते हैं। तो ये रहा हमारा आज का पहला सवाल जो कि 2011 में पूछा गया था। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपसे एक को आप लोगों को एक सजेस्ट करूँगा, तो उसकी करेक्ट आंसर देखने से पहले आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, या अगर आपने अपने पास में नोटबुक रखा है तो नोटबुक में आप अपना आंसर ज़रूर मेंशन करें। फिर आप उसके बाद राइट आंसर देखें, तब इससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन किस डायरेक्शन में चल रही है। क्यों? क्योंकि हम ऑलरेडी Previous year के ही क्वेश्चंस को अभी क्या कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं। देखिए पहला जो क्वेश्चन है आज का, when the annual union budget is not passed by Lok Sabha, मतलब कि जो हमारा एनुअल यानी कि सालाना जो यूनियन बजट है जब लोकसभा में पास नहीं किया जाता है तो हमें क्या देखने को मिलता है। अभी चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से बताने की कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। पहला है the budget is modified and presented again, यानी कि फिर से बजट को चेंज किया, बजट को फिर से चेंज किया जाता और फिर अगेन दोबारा से प्रस्तुत किया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है the budget is referred to the Rajya Sabha for suggestions, यानी कि यदि लोकसभा में बजट एनुअल यूनियन बजट जब पास नहीं होता है तो उसे राज्यसभा में रेफर्ड कर दिया जाता है, भेज दिया जाता है सजेशंस के लिए।
तीसरा स्टेटमेंट कहता है the union finance minister is asked to resign, यानी कि जो हमारे सेंट्रल वित्त मंत्री हैं को इस्तीफा देने के लिए फिर इसमें कहा जाता है यदि लोकसभा में एनुअल यूनियन बजट पास नहीं होता है। चौथा स्टेटमेंट कहता है the prime minister submits the resignations of council of minister, यानी कि प्रधानमंत्री मंत्री परिषद का इस्तीफा सौंप देता है। तो अब आपको इन चारों स्टेटमेंट में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग जब लोकसभा में हमारा एनु-, जो एनुअल सालाना यूनियन बजट है वो पास नहीं हो पाता है। तो, तो देखिए सीधा सीधी आपका क्या है, एक एम लक्ष्मीकांत का क्वेश्चन है बजट वाला। तो देखिए इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो आपको मिलेगा ऑप्शन डी, यानी कि द प्राइम मिनिस्टर सबमिट कर देता है काउंसिल मिनिस्टर के रेजिग्नेशंस के साथ, यानी कि प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का इस्तीफा सौंप देता है। देखिए अगर बात करते हैं यदि एनुअल जो यूनियन बजट है वो लोकसभा में पास नहीं हो पाता है तो यह क्या है, एक तरीके से नो कॉन्फिडेंस मोशंस को क्या है सामने, यानी कि नो कॉन्फिडेंस मोशंस की इक्वलिटी में माना जाता है। यानी कि जिस तरीके से आपने पढ़ा होगा पॉलिटी में नो कॉन्फिडेंस मोशंस में क्या होता है, जब लोकसभा में नो कॉन्फिडेंस मोशंस लाया जाता है तो वहाँ पे क्या है, जो रूलिंग पार्टी होती है उसको अपनी मेजोरिटी प्रूफ करनी पड़ती है कि उसके पास फुल मेजोरिटी है या नहीं। तो ठीक वही चीज़ इसमें भी कहा जा रहा है कि यदि लोकसभा में यूनियन बजट नहीं पास हो पाता है, जो सालाना यूनियन बजट है, तो उसको क्या है एक तरीके से नो कॉन्फिडेंस मोशंस की तरीके से ही माना जाएगा। तो इस कंडीशंस में क्या जो रूलिंग पार्टी है यानी कि जो प्राइम मिनिस्टर है वो काउंसिल मिनिस्टर्स के क्या है जो इस्तीफा है यानी कि जो रिजिग्नेशन है वो क्या कर देता है, सबमिट कर देता है। तो इसलिए आपको जिसका राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा option D is correct answer. यहाँ पे मैं आपसे दो सवाल पूछूँगा। पहला आपको ये बताना है कि जो एनुअल यूनियन बजट है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में मेंशन है, पहला सवाल। और दूसरा सवाल ये है क्या क्या जो नो कॉन्फिडेंस मोशन है क्या सिर्फ लोकसभा में ही लाया जाता है या राज्यसभा में भी लाया जा सकता है। इन दोनों सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला जो क्वेश्चन है, the authorizations for the withdrawal of funds from the consolidated fund of India must come from, यानी कि भारत की संचित निधि से जो धन की निकासी के लिए प्राधिकरण से आना चाहिए, ये भी सवाल पूछा गया था 2011 में। तो ये आपका सवाल किससे निकल के आ रहा है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के रिगार्डिंग में आपसे ये सवाल पूछा गया है।
देखिए अगर आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में बात करोगे तो इसके रिगार्डिंग में प्रीवियस में बहुत से क्वेश्चंस ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखे हैं। तो आपके पास ऑप्शन है द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के प्रधान वो राष्ट्रपति, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया यानी कि हमारी देश की जो संसद है, ऑप्शन सी है द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और ऑप्शन डी है यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर। यानी कि जो ऑथराइजेशंस है, जो विड्रॉल किया जाता है कंसोलिडेटेड फंड से, वो किसके द्वारा या किस मस्ट कम फ्रॉम कहाँ, किसके द्वारा निकाला जा सकता है, निकाला जाता। तो इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन बी, यानी कि parliament of India is correct answer. देखिए पार्लियामेंट सेल हैव पावर, यानी कि पार्लियामेंट के पास ये पावर है कि वो एथोराइज कर सकता है बाय द लॉ कि किस तरीके से विड्रॉल किया जाए मनी कहाँ से, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, फिर किस पर्पस से, which the said grants are made. मतलब क्या है इसका कि देखिए यानी कि अधिकृत करने की जो शक्ति होगी वो किस लिए उपयुक्त अनुदान दिए गए। तो ये पावर किसके पास आपको देखने को मिलेगा, तो पार्लियामेंट के पास ये पावर देखने को मिलेगा। तो इसलिए आपको एक आंसर क्या बन जाता है, इसका राइट आंसर बनता है option B is correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला जो क्वेश्चन है ये 2012 में पूछा गया था, किसके रिगार्डिंग में, एडजॉर्नमेंट मोशंस के रिगार्डिंग में। तो देखिए एम लक्ष्मीकांत का चैप्टर अगर आपने पढ़ा होगा तो उसमें ये चैप्टर बाकायदा एम लक्ष्मीकांत में है ये। तो ये तो डायरेक्ट क्या है आपका एम लक्ष्मीकांत की बुक से ही पूछा गया क्वेश्चन है। एक चीज और दीजिए देखना फ्रेंड्स कि जितने भी जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो डायरेक्ट एम लक्ष्मीकांत की ही बुक से देखने को मिलेगा। तो इसलिए ज़्यादातर जितने भी जो कैंडिडेट हैं, जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं, उनके द्वारा जो पहली रेफरेंस बुक दी जाती है वो यही कहा जाता है कि आप indianpolity के लिए एम लक्ष्मीकांत को ज़रूर फॉलो करें। तो आप यहाँ से क्वेश्चंस के अगर आप सेट देखो या सीरीज देख लो तो उसमें आधे से ज़्यादा अप्रॉक्स 95 या 90% जो क्वेश्चन है वो डायरेक्ट कहाँ से पूछे गए, एम लक्ष्मीकांत की ही बुक से पूछे गए। तो देखिए यहाँ पे कहा गया है in, in, in the parliament of India the purpose of an adjournment motion, यानी कि भारत की जो संसद में स्थगन प्रस्ताव का उद्देश्य क्या है। चार ऑप्शन है, इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि करेक्ट आंसर क्या है। ऑप्शन ए है to allow a discussion on a definite matter of urgent public importance, मतलब कि अत्यंत आवश्यक सार्वजनिक महत्व के लिए निश्चित मामले पर चर्चा करने की अनुमति देता है। दूसरा है to let opposition members collect information from the minister, यानी कि जो भी विपक्षी वाले नेता है, अपोजिशन लीडर है, वो मंत्रियों से जानकारी एकत्रित करने देता है।
तीसरा ऑप्शन है, ऑप्शन सी है to allow a reduction of specific amount in demand for grant, यानी कि अनुदान की मांग में विशिष्ट राशि की कमी की अनुमति देता है। चौथा स्टेटमेंट है to postpone the proceeding to check the check the inappropriate और violence behaviour on the part of some members, यानी कि कुछ सदस्यों के द्वारा अनुचित या हिंसक व्यवहार को रोकने के लिए कार्रवाई की स्थगित करना। तो आपको बताना है एडजॉर्नमेंट मोशंस का मेन पर्पस क्या है हमारे भारत के पार्लियामेंट के अंदर। तो इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में क्या है, यानी कि जो भी पब्लिक मैटर है, पब्लिक इंपॉर्टेंस मैटर है, अर्जेंटली उसको डिस्कस करने के लिए ये क्या करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है। देखिए अगर बात करते हैं ये जो इंट्रोड्यूस किया गया था parliament to draw attention of the house to a definite matter of urgent public importance, यानी कि पब्लिक की इंपॉर्टेंस के रिगार्डिंग में जो भी मैटर है उसको डिस्कस करने के लिए ये क्या करता है, एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कराता है। It is a regarded as an a extraordinary device because it is interrupts the normal businesses of the house. मतलब क्या है, इस आ, इसे एक असाधारण उपकरण माना जाता है क्योंकि यह घर के सामान्य कामकाज में बाधा डालता रहता है। तीसरा स्टेटमेंट में देखिए क्या बताया गया है कि इसमें सरकार के खिलाफ क्या है, निंदा का तत्व भी शामिल है और राज्यसभा स्थगन प्रस्ताव पेश नहीं कर सकती है। फिर बात करते हैं आ, जो स्थगन प्रस्ताव है, यानी कि जो आपका एडजॉर्नमेंट मोशन मोशन है, should last for not less than two hours and thirty minutes. मतलब जो स्थगन प्रस्ताव पर चर्चा कम से कम दो घंटे तीस मिनट तक चलनी चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स थे किसके रिगार्डिंग में, एडजॉर्नमेंट मोशंस के रिगार्डिंग में। तो राइट आंसर आपको क्या देखने को मिलेगा, option A is correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला जो क्वेश्चन है ये भी पूछा गया था 2012 में। इसके रिगार्डिंग में यहाँ पे आपके पास तीन स्टेटमेंट है, तीन स्टेटमेंट में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। अगर आपने 2022 में एग्ज़ाम दिया हो तो आपने उसमें देखा होगा कि कुछ पैटर्न चेंज कर दिए थे ये करेक्ट ऑप्शन वालों में। उसकी जगह पे ये जहाँ पे आपको ओनली वन ओनली टू है, इसकी जगह पे आपको पेयर वाले देखने को मिल गए थे, यानी कि ऑप्शन ए था only one pair correct, option B था ओनली टू पेयर्स करेक्ट।
ऑप्शन सी था all pairs, all pairs correct और ऑप्शन डी नन। तो अब आपको इन चारों में से बताना, आप दोनों में से जो भी आपको लिए ऑप्शन सुटेबल है आप दोनों के हिसाब से आंसर टिक कर सकते हैं। देखिए पहला कहता है union territory are not represented in the Rajya Sabha, यानी कि राज्यसभा में जो भी हमारी यूनियन टेरिटरी है उसका कोई भी रिप्रेजेंटेटिव आपको देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा स्टेटमेंट कहता है it, uh, it is within the purview of the chief elections commissioner to adjudicate the elections disputes, यानी कि चुनाव विवादों का निपटाना यानी कि निपटारा करना मुख्य चुनाव आयुक्त के अधिकार क्षेत्र में आता है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है according to constitution of India, यानी कि भारत के संविधान के अनुसार जो भारत का संसद है, यानी कि संसद में केवल लोकसभा और राज्यसभा ही होते हैं। अब आपको बताना है कि इन तीनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। देखिए ये जो आपके पास option, a only one, option B two and three, option C one and three और ऑप्शन डी नन है, तो इसमें ये एक तरीके से क्या काफ़ी ज़्यादा इजी माना जाता था। क्यों? क्योंकि इसमें एलिमिनेट करना काफ़ी ज़्यादा इजी था। यानी कि मान लीजिए आपको पता है कि तीसरा स्टेटमेंट गलत है, तो जिस जिसमें थर्ड है तो आप उसमें क्या कर सकते हो, क्रॉस लगा सकते हो। अगर आपको जैसे कि अगर बात करते हैं कि राज्यसभा में कोई भी रिप्रेजेंटेटिव नहीं है तो ये गलत है, क्योंकि राज्यसभा में यूनियन टेरिटरी के भी मेंबर शामिल रहते हैं। तो एक तरीके से क्या हो गया, हमारा पहला स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तो आपका सीधा सीधी इस तरीके से आंसर एलिमिनेट करके आप ऑप्शन डी करेक्ट आंसर लगा सकते हो। तो इधर से आपका ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप पेयर के फॉर्म में भी देखोगे तो भी आपका ऑप्शन डी ही करेक्ट होगा, क्योंकि इसमें एक भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। अब देखिए बात करते कैसे, अगर हम यूनियन टेरिटरी की बात करें तो दिल्ली और पुडुचेरी एक ऐसा यूनियन टेरिटरी है जहां पे आपको खुद का सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर देखने को मिलेगा। तो जाहिर सी बात है राज्यसभा में उनके भी रिप्रेजेंटेटिव आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। दूसरा स्टेटमेंट क्यों गलत है, देखिए अगर आप बात करते हैं जो भी डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, अ, इलेक्शंस के रिगार्डिंग में, तो वो कहाँ सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा देखे जाते हैं वो डिस्ट्रीब्यूट्स को। तो दूसरा स्टेटमेंट में भी हमारा क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं तो हमारे पार्लियामेंट में लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को मिला करके क्या बनता है, हमारा लो-, जो प्रे-, अ, पार्लियामेंट है वो बनता है। जबकि यहाँ पे स्टेटमेंट में क्या दे रखा था, सिर्फ क्या है, संसद केवल लोकसभा और राज्यसभा की ही होती है, तो इसलिए यहाँ पे गलत हो जाता है। तो राइट आंसर आपका क्या बन जाएगा, option D is correct answer बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे रिगार्डिंग आपको दे रखा है लोकसभा के स्पीकर्स के रिगार्डिंग में तीन स्टेटमेंट है, इन तीनों में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। यहाँ पे भी आप पेयर वाला कर सकते हो, ऑप्शन ए हो जाएगा only one pair, option B हो जाएगा only two pairs, option C हो जाएगा ऑल पेयर्स और ऑप्शन डी हो जाएगा आपका नन। तो ये भी आपका क्या है, लोकसभा के स्पीकर के रिगार्डिंग में है, तो सीधा सीधी एम लक्ष्मीकांत का ही क्वेश्चन है। देखिए पहला कहते हैं कि जो लोकसभा का जो स्पीकर होता है office during the pleasure of the president, मतलब वह राष्ट्रपति की मर्जी तक पद पर बना रहता है। दूसरा स्टेटमेंट कहा गया है कि जो लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं उन्हें चुनाव के समय सदन का सदस्य होना जरूरी नहीं है, लेकिन उसे अपने चुनाव की तारीख से छः महीने के अंदर अंदर क्या है, सदन का सदस्य बनना होगा। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि यदि वह इस्तीफा देना, यदि वह इस्तीफा देने का इरादा रखते हैं तो उसके इस्तीफा का पत्र उपाध्यक्ष को संबोधित करना होगा, यानी कि अगर वो रेजिग्नेशंस देते हैं तो डिप्यूटी स्पीकर्स को अपना रेजिग्नेशंस लेटर देना होगा। अब आपको बताना है कि इन तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग लोकसभा ऑफ स्पीकर के। ऑप्शन ए है only one and two, option B है ओनली थ्री, ऑप्शन सी है तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, ऑप्शन डी यानी कि तीनों में से कोई सा भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। वही चीज पेयर वाले में कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट पेयर है। ऑप्शन ए है ओनली वन पेयर करेक्ट है, ऑप्शन बी है ओनली टू, ऑप्शन सी है सारे ठीक है, ऑप्शन डी है तीनों चार, यानी कि तीनों स्टेटमेंट में से कोई सा भी पेयर करेक्ट नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन बी। अब बी क्या, यानी कि सिर्फ हमारा तीसरा सही है, बाकी दोनों गलत है। अब देखते हैं दोनों क्यों गलत है, क्योंकि देखिए अगर बात करते हैं लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो रिजाइन देता है किसको, डिप्टी स्पीकर, ये तो ठीक है। तो देखिए अगर स्पीकर की बात करते हैं वो इलेक्टेड होते हैं लोकसभा से ही और वो अमंग मेंबर्स होते हैं। फिर देखिए अगर बात करते हैं usually the speaker remains its office during the life of the Lok Sabha, यानी कि जब तक लोकसभा है वो तब तक उसके यानी कि लोकसभा के स्पीकर रह सकते हैं। यानी कि देखिए अगर हम लोकसभा की लाइफ की बात करते हैं तो नॉर्मल टर्म कितना है लोकसभा का, पाँच साल। तो यानी कि जो लोकसभा का स्पीकर है वो यानी लाइफ ऑफ लोकसभा तक वो क्या है, लोकसभा का स्पीकर रह सकता है। लेकिन देखिए एक कंडीशंस में लोकसभा के जो स्पीकर है उसको भी रिजाइन देना पड़ता है। कब, जब जो रूलिंग पार्टी है उसको क्या कर जो रूलिंग पार्टी है यानी कि प्राइम मिनिस्टर क्या कर दे अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के साथ अगर रिजिग्नेशन देता है, नो कॉन्फिडेंस मोशंस पास हो जाता है, तो उस टाइम पे क्या है लोकसभा के स्पीकर को भी अपने पोस्ट से रिजाइन देना पड़ता है। क्यों? क्योंकि लोकसभा का जो स्पीकर होता है वो एक तरीके से कहाँ का कहाँ से निकलता है, जो रूलिंग पार्टी है वहीं से लोकसभा के स्पीकर से भी, वहीं से लोकसभा का लीडर भी, यानी कि सॉरी जो लोकसभा का जो स्पीकर है वो रूलिंग पार्टी से ही निकल के आता है। तो इसलिए यदि नो कॉन्फिडेंस मोशन में सरकार डिसॉल्व होती है तो उस कंडीशंस में लोकसभा के स्पीकर को भी रिजाइन देना पड़ता है। और अगर हम डिप्यूटी स्पीकर की बात करते हैं तो ये अपोजिशन लीडर का आपको डिप्यूटी स्पीकर देखने को मिलेगा। तो इस वजह से हमारा जो राइट आंसर है वो है option B is correct answer. अगला को देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है ये पूछा गया था 2012 में। आपके पास यहाँ पे चार स्टेटमेंट है, आ, किसके रिगार्डिंग में, तो इंक्लूसिव गवर्नेंस के। इंक्लूसिव गवर्नेंस का मतलब होता है समावेशी शासन के रिगार्डिंग में चार स्टेटमेंट दी गई है। अब इन चार स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो आपको बताना है। यानी कि आपसे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है। यहाँ पे भी आप इसको क्या कर सकते हो, पेयर वाला कर सकते हो, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा only one pair, option B हो जाएगा only two pairs, option C हो जाएगा ओनली थ्री पेयर्स और ऑप्शन डी हो जाएगा ऑल पेयर्स आर करेक्ट। अब आपको इन चारों में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। देखिए पहला स्टेटमेंट कहता है permitting the non banking financial companies to do banking, मतलब गैर Banking वित्तीय कंपनियों को Banking करने की अनुमति देता है। दूसरा, establishing effective effective district planning committees in all the districts, यानी कि सभी जितने भी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं में प्रभावी जिला योजना समिति की स्थापना करना। तीसरा है increase the government spending on public health, यानी कि जितने भी जो पब्लिक हेल्थ है उसमें जो सरकार है उसके खर्च को बढ़ाना। या हम बात करते हैं जो मिड डे मील स्कीम है जो कि स्कूलों के अंदर यानी कि फर्स्ट पहली क्लास से लेके जो एट्थ क्लास तक बच्चों को मिड डे मील प्रोवाइड कराई जाती है तो उसको मजबूती प्रदान कराना। यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा, आपको ये बताना है मिड डे मील स्कीम किस ईयर में स्टार्ट हुआ था, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो देखिए ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन ए है only one and two, option B है।
ऑप्शन बी है only three and four, option C है two three four and option D है कि हमारे सारे स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। अब आपको बताना है कौन सा स्टेट राइट आंसर है। तो इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी, यानी कि हमारा पहला स्टेटमेंट गलत है, बाकी तीनों स्टेटमेंट हमारे सही हैं। तो इस हिसाब से हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। अगर आप पेयर के हिसाब से देखोगे तो भी हमारा होगा ऑप्शन सी, क्योंकि यहाँ पे only three pairs are correct. अब देखिए बात करते हैं इंक्लूसिव गवर्नेंस का मतलब होता है बेनिफिट ऑफ गवर्नेंस, जो कि reach downtrodden and the last corner of the country. मतलब समावेशी शासन का मतलब होता है कि शासन का लाभ वंचित वर्ग तक, देश के अंतिम छोर तक पहुंचाना, लास्ट स्टेज तक पहुंचाना। अगर बात करते हैं जो हमारा ऑप्शंस था टू थ्री एंड फोर, वो क्या करता है, लीड्स करता है इंक्लूसिव गवर्नेंस को। Permitting the non financing financial company की बात करते हैं, do not banking is not directly link, ये किसी डायरेक्टली लिंक नहीं है हमारे इंक्लूसिव गवर्नेंस से, तो इसीलिए हमारा पहला स्टेटमेंट कहीं ना कहीं गलत हो जाता है और जो राइट आंसर निकल के आएगा दूसरा, तीसरा एंड चौथा जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा option C is correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी पूछा गया था आपसे 2012 में। इसमें कैग के रिगार्डिंग यानी कि कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के रिगार्डिंग में आपसे सवाल पूछा है। ये भी आपका एम लक्ष्मीकांत का ही क्वेश्चन है। ये सारे चैप्टर हमने काफ़ी ब्रीफली में डिस्कस किया है, आप प्ले लिस्ट एक्सेस करके ये सारे वीडियो आप देख सकते हो। अभी तक अगर हम बात करें एम लक्ष्मीकांत का, हमने 124 लेक्चर कंप्लीट कर लिया है, जिसमें से हमने चैप्टर वन से लेकर के चैप्टर 40 तक कंप्लीट कर लिया है। अगर बात करें पार्ट वन से लेकर के पार्ट फाइव तक, अभी हमारा पार्ट सिक्स चल रहा है, उसमें एक चैप्टर रह गया शेड्यूल एरिया चैप्टर 41, उसके बाद हमारा एम लक्ष्मीकांत का पार्ट सिक्स भी कंप्लीट हो जाएगा। चलिए देखते हैं कैग के बारे में। तो कैग के बारे में पहला जो स्टेटमेंट कहा गया है, कहा गया है, पहला स्टेटमेंट ये कहा गया है कि जब भारत के राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल यानी कि जो आपका प्रेसिडेंट रूल, सॉरी जो नेशनल, हाँ प्रेसिडेंट रूल भी कह सकते, सॉरी जो नेशनल इमरजेंसी है या फाइनेंशियल इमरजेंसी की, फाइनेंशियल इमरजेंसी को डिक्लेयर करते हैं, तो कैग यानी कि जो कंट्रोलर ऑडिटर जनरल है संसद की ओर से सरकारी खजाने पर क्या है वो नियंत्रण रखता है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि मंत्रालय के द्वारा जो भी प्रोग्राम्स हैं या जो कार्यक्रम है या प्रोजेक्ट है के निष्पादन पर सीएससी रिपोर्ट पर लेख, लोक लेखा समिति द्वारा ही चर्चा की जाती है। तीसरा स्टेटमेंट कहता है आपके इंफॉर्मेशन ऑफ जो कैग है, कैग की report can be used by investigating agencies for frame changes against those who have violated the law while managing 78 public finance, यानी कि कैग रिपोर्ट की जानकारी का उपयोग जांच एजेंसी द्वारा उन लोगों के खिलाफ आरोप तय करने के लिए किया जाता है जिन्हें 78 सार्वजनिक यानी कि जो आपका पब्लिक फाइनेंस है का संबंध करते समय कानून का उल्लंघन करता है। चौथा स्टेटमेंट कहता है कि जितनी भी जो गवर्नमेंट ऑफिसेस हैं यानी कि जितनी भी सरकारी कमी आ, सरकारी कंपनियां हैं कि ऑडिट और लेखांकन से निपटने के दौरान कैग के पास कानून का उल्लंघन करने वाले मुकदमा चलाने के लिए कुछ न्यायिक शक्तियां भी हैं। तो इन चारों, ये आपके पास चार स्टेटमेंट है। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, इसको भी आप क्या कर सकते हो, पेयर में कर सकते हो। एक चीज और देखना कि क्वेश्चंस में आपसे करेक्ट पूछ रहा है या इनकरेक्ट पूछ रहा है, तो पेयर में आप कह लो only one pair are correct, option B हो जाएगा only two pairs are correct, option C हो जाएगा only three pairs are correct, और यहाँ पे डी में हो जाएगा ऑल पेयर्स आर करेक्ट। अब आपको बताना है इन चारों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। यहाँ पे ऑप्शन है ओनली ऑप्शन ए है one three and four, option B है only two, option C two and three, option D है चारों। तो राइट आंसर मिलेगा आपको ऑप्शन सी, यानी कि सिर्फ दूसरा और तीसरा ही हमारा सही है। और बात करते हैं पहला और चौथा गलत है। पेयर के हिसाब से देखोगे तो ऑप्शन बी आपको करेक्ट ऑप्शन नजर आएगा। देखिए अगर बात करते हैं किस बारे में, पहला और चौथा गलत है, तो राइट आंसर हाँ, दूसरा और तीसरा जो सही है यानी कि ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। अब देखिए बात करते हैं दूसरा और तीसरा करेक्ट है। कैग की रिपोर्ट की बात करते हैं तो मंत्रालय मंत्रियों द्वारा परियोजना यानी कि जो भी प्रोग्राम्स हैं, स्कीम्स हैं के डिस्कशंस के लिए निष्पादन पर जो कैग की रिपोर्ट है पर लोक लेखा समिति के द्वारा उस पर चर्चा की जाती है। इंफॉर्मेशन ऑफ कैग रिपोर्ट यानी कि जो भी कैग की रिपोर्ट होते हैं उसका यूज़ किया जाता है इन्वेस्टिंग एजेंसीज के लिए जो कि press changes against those who have the violent, जो उनके द्वारा जो लॉ है क्या है तोड़े जाते हैं, जो भी फाइनेंसिंग पब्लिक यानी कि पब्लिक फाइनेंसिंग की बात करते हैं तो तो इसलिए हमारे दोनों स्टेटमेंट दूसरा और तीसरा करेक्ट है और पहला और चौथा इनकरेक्ट है। राइट, तो इसका करेक्ट आंसर क्या था, option C is correct answer. अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये भी पूछा गया था 2012 में। तो देखिए इसमें रिगार्डिंग है आपके पास प्राइम मिनिस्टर के रिगार्डिंग में सवाल पूछा गया है कि जब हमारे देश के प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है, ये भी आपका क्या है एम लक्ष्मीकांत का क्वेश्चन है।
और आर्टिकल 75 के रिगार्डिंग में आपसे सवाल पूछा गया है। देखिए बात करते हैं जो पहला ऑप्शन है कि जरूरी नहीं है कि वह संसद के किसी भी सदन का सदस्य हो, लेकिन छः महीने के भीतर उसे किसी एक सदन का सदस्य बनना होगा। अब देखिए पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि यदि जब हमारी कंट्री की प्रेसिडेंट की नियुक्ति की जाती है, अपॉइंटमेंट किया जाता है, यदि वो दोनों में से किसी भी सदन का मेंबर नहीं है तो छः महीने के अंदर अंदर क्या है उन्हें एक सदन का मेंबर बनना होगा। एग्जाम्पल के तौर पे आप देख सकते हैं कि डॉक्टर मनमोहन, जो डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, तो उनके रिगार्डिंग में ये केस आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वो पहले किसी भी सदन के मेंबर नहीं थे, तो उन्हें जब प्राइम मिनिस्टर चुना गया था तो उन्हें एक छः महीने के अंदर अंदर एक हाउस का मेंबर बनना पड़ा था। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि संसद के किसी एक सदन का सदस्य होना जरूरी नहीं है, लेकिन छः महीने के भीतर लोकसभा का सदस्य बनना होगा। यानी कि यहाँ पे ये कह रहा है कि जो भी जिन्हें भी प्रेसिडेंट सॉरी जो as a prime minister appointment किया जा रहा है तो छः महीने के अंदर अंदर उन्हें कि लोकसभा का मेंबर उन्हें बनना पड़ेगा। तीसरा स्टेटमेंट के तीसरा जो ऑप्शन है किसी एक सदन का सदस्य होना चाहिए, और चौथा है कि parliament must be a member of Lok Sabha, यानी कि सदन को लोकसभा का सदस्य होना चाहिए। अब आपको पता नहीं इन चारों में से कौन सा करेक्ट आंसर है, तो इसका जो राइट आंसर मिलेगा ना वो मिलेगा ऑप्शन ए, यानी कि ऑप्शन ए इज क्या है, करेक्ट आंसर है। तो देखिए ऑप्शन ए कैसे करेक्ट है। देखिए आर्टिकल 75 के अकॉर्डिंग बात करते हैं जो कि हमारे देश का संविधान है, तो उसमें ये प्रोवाइड कराया गया है कि जब प्रेसिडेंट की अपॉइंटमेंट की जाती है किसके द्वारा किया जाता है, प्रेसिडेंट के द्वारा एडवाइस ऑफ जो भी जो पार्टी जीत, मेजोरिटी पार्टी जो जीत करके आती है। तो पर्सन यानी कि अगर बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो परमिट करता है persons of to be appoint PM without being a member of other house, यानी कि वो किसी भी मेंबर का हाउस बने रहे बगैर वो नहीं क्या है कि प्राइम मिनिस्टर अपॉइंटमेंट किया जा सकता है, लेकिन उन्हें छः महीने के अंदर अंदर क्या है किसी भी एक हाउस का मेंबर बनना पड़ेगा जिस डेट को उन्हें as a prime minister appointment किया गया है। तो इसीलिए हमारा क्या है आपका जो ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए करेक्ट है, बाकी तीनों इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। तो आपसे पूछा भी करेक्ट स्टेटमेंट ही गया था एक तरीके से, तो राइट आंसर आपको ऑप्शन ए मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी पूछा गया था 2012 में। तो इसमें पूछा गया है a deadlock between the Lok Sabha and Rajya Sabha cell of a joint sitting of the president parliament during the pass of, यहाँ यानी कि यहाँ पे आपके पास कुछ बिल के नाम दे रखे, ऑर्डिनरी लेजिस्लेशंस, मनी बिल और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल। अब आपको बताना है क्वेश्चंस में ये पूछ रहा है कि इन तीनों में से कौन सा ऐसा बिल है जिसके लिए राज्यसभा और लोकसभा के बीच में क्या है गतिरोधक के कारण क्या है, गतिरोध गतिरोधक के कारण क्या है आ, के राहित होने के दौरान संसद की क्या है एक ज्वाइंट सिटिंग आपको देखने को मिलेगा। तो यानी कि जो साधारण विधेयक बिल होता है या हम मनी बिल की बात करते हैं या कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल की, आपके पास ऑप्शन है ओनली वन, ऑप्शन बी है two and three, option C है one and three, option D है तीनों। तो इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन ए, यानी कि सिर्फ पहला। ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन बिल की बात करते हैं तो देखिए इसमें क्या है, joint sitting is a extraordinary machinery provided है, जो कि किसके द्वारा है, कॉन्स्टिट्यूशंस के द्वारा प्रोवाइड कराया गया है। रिजॉल्व यानी कि जो भी डेडलॉक है राज्यसभा और लोकसभा में बिल को पास करते टाइम, तो उस डेडलॉक को सॉल्व करने के लिए ज्वाइंट सिटिंग की जो प्रोविंस है वो आपको कॉन्स्टिट्यूशंस में दिया गया है। अगर हम बात करते हैं ज्वाइंट सिटिंग यानी कि जो संयुक्त बैठक का जो प्रावधान है केवल वित्त विधेयक के सामान्य विधेयक पर लागू होता है, धन विधेयक या संवैधानिक संशोधन में नहीं होता। तो इसीलिए इसका जो राइट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ओनली वन, यानी कि सिर्फ और सिर्फ हमारा पहला ही स्टेटमेंट करेक्ट है, बाकी ये दोनों, बाकी तीन नहीं आएंगे। यानी कि विधेयक बिल और जो कॉन्स्टिट्यूशन बिल है यानी कि आपका मनी बिल और कॉन्स्टिट्यूशन बिल के लिए ज्वाइंट सिटिंग आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का डिस्कशन, जिसमें हमने 2011 से लेकर के 2012 तक जितने भी जो UPSC के अंदर पॉलिटिकल से क्वेश्चंस पूछे गए थे उसको हमने डिस्कस किया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये जो हमारा previous year questions paper discussion जो कि एक टेस्ट की तरीके से हम डिस्कस कर रहे हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही होगी। यदि वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया है कि अभी जो है 2024 से हमारा जो वीडियो पैटर्न है वो थोड़ी सी चेंज हो गई है। जैसे कि अगर बात करते हैं मंडे से लेकर फ्राइडे तक आपको क्या है एम लक्ष्मीकांत की वीडियो देखने को मिलेगी, जिसमें हम indianpolity M Laxmikant complete कर रहे हैं। सैटरडे को आपको previous year questions paper discussions मिल जाएगा एक टेस्ट की तरीके से। और संडे को अगर हम बात करें तो जो वीकली करंट अफेयर है फुल डे यानी कि मंडे से लेकर के संडे सैटरडे तक, वो सारा आपको डिस्कशंस देखने को मिल जाएगा। यानी कि जो कल हम वीडियो डिस्कस करेंगे वो आपका करंट अफेयर का होगा और मंडे को आपको देखने को मिलेगा एम लक्ष्मीकांत का चैप्टर 41 की वीडियो मिल जाएगी। तो वीडियो के रिगार्डिंग में आपको कोई भी सजेशंस देना है तो आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, कमेंट बॉक्स ओपन है। यदि वीडियो आपको पसंद है आ रही है तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching friend, take care, जय हिंद।